हेलो एवरीवन, तो आज के इस क्लास में हम लोग जो है fitter trade theory exam से यहाँ पे रिलेटेड multiple choice question आपका कवर करेंगे, ठीक है, जो कि आपका उन्नीस इक्कीस सेशन के स्टूडेंट के लिए है, जिनका भी online exam जो होने वाला है ट्रेड थ्योरी का और डब्ल्यू सी एस का। तो यहाँ पे हम लोग जो है ट्रेड थ्योरी का क्वेश्चन जो है multiple choice question जो कि आपका online exam पे बेस्ड होगा और सेम यही क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। जब आप लोग online exam दीजिएगा तो इसमें से ही क्वेश्चन आपको वहाँ पे पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जिसके अंतर्गत हम लोग यहाँ पे करीब पाँच सौ क्वेश्चन जो multiple choice discuss करेंगे। तो प्रत्येक डे जो है हम लोग यहाँ पे करीब करीब ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन करके इसको जो है कवर करेंगे, ठीक है, ताकि यहाँ पे आपको जो है ज़्यादा, आज हम पहली बार पहला दिन है, आज हम लोग का फर्स्ट क्लास है और इसमें जो हम लोग ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट डे जो फिफ्टी क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। इस तरह से कर करके इंपॉर्टेंट जो फाइव हंड्रेड क्वेश्चन जो है आपका फिटर ट्रेड स्टूडेंट के लिए उसको मैं यहाँ पे लेके आया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले आप बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आप लोग जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो लोग सब्सक्राइब कर लें चैनल को और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कीजिए जिनका भी उन्नीस इक्कीस सेशन है और उनका एग्ज़ाम जो है होने वाला online exam, जिन्होंने ट्रेड थ्योरी का एग्ज़ाम जिनका भी होगा उनके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग क्वेश्चंस का जो लैंग्वेज है आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में है, ताकि किसी को भी यहाँ पे कोई दिक्कत ना हो, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन आपका which one is the personal safety, ठीक है। तो व्यक्तिगत सुरक्षा कौन सी है, तो आपको बताना व्यक्तिगत सुरक्षा जो वो कौन सी है। तो पहला नंबर देख सकते हैं आप लोग, मशीन को साफ रखें, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है आपका अपने काम पर ध्यान दें, ठीक है। तीसरा नंबर हो जाए गैंग और फर्श को साफ रखना, और चौथा नंबर आपका हो जाएगा क्या, टूल्स को उसके उचित स्थान पर रखें। तो व्यक्तिगत सुरक्षा की यहाँ पे बात हो रही है, तो व्यक्तिगत सुरक्षा के अंतर्गत क्या आएगा, अपने काम पर ध्यान देना, ठीक है। तो यानी दो नंबर जो इसका बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ए का बी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो ये जो अभी क्वेश्चन हम लोग कवर करेंगे आज, ये सारा हमारा क्या है, सेफ्टी से मैंने लिया है, ठीक है, सेफ्टी से। उसके बाद जो आगे का चैप्टर है सारा यहाँ चैप्टर वाइज हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज का। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपको जो है नेम द मैंडेटरी सिंबल, ठीक है। तो ये जो आप लोग अनिवार्य प्रतीक देख रहे हैं इसका आपको नेम बताना है, ठीक है। ये जो आपको चिन्ह दिख रहा है इसका आपको नाम बताना है, ठीक है, ये किस चीज़ के लिए यूज़ होता है। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है आपका देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका स्टॉप, ऑप्शन नंबर बी आपका give way, option number C है गिव वे का मतलब होता है रास्ता देना, ठीक है। और आपका सी नंबर है सुरक्षित, और आपका डी नंबर क्या है अनगार्डेड, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर दो का वो हो जाएगा आपका एक, यानी स्टॉप। ए नंबर इसका क्या होगा राइट आंसर। ये जो आपको साइन दिख रहा है ये किसके लिए होता है, स्टॉप के लिए, ठीक है। तो ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग ने इसको I hope आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो आपका आपका वो क्या है, ज्वलनशील लिक्विडेबल ठोस को वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। तो ज्वलनशील जो आपका लिक्विडेबल ठोस जो है उसको किस क्लास में यहाँ पे बांटा गया, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे चार क्लास फायर दिया गया। तो पहला है क्लास ए फायर, दूसरा है क्लास बी फायर, तीसरा आपका क्लास सी फायर और चौथा नंबर आपका क्या है, क्लास डी फायर। तो इसको जो आपको किस कैटेगरी में रखा गया, तो इसका क्लास बी के कैटेगरी में रखा गया है ज्वलनशील लिक्विडेबल ठोस को, ठीक है। इसमें आपको वर्गीकृत वर्गीकृत किया गया है क्लास बी फायर में, आपको याद रखना है इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, देखिए तत्काल जीवन रक्षा प्रक्रिया कौन सी है। तत्काल जीवन रक्षक प्रक्रिया जो आपको बताना, तत्काल जीवन रक्षक प्रक्रिया। तो पहला नंबर ऑप्शन आपका प्राथमिक चिकित्सा, दूसरा नंबर आपका क्या है चिकित्सक को बुलाओ, ठीक है। तीसरा नंबर आपका गहन देखभाल और चौथा नंबर क्या है आपका चिकित्सक चिकित्सा उपचार, ठीक है। तो पहला यहाँ पे बोल रहा है क्या आपको लाइफ सेविंग का फर्स्ट जो है, तो फर्स्ट क्या होता है आपका, फर्स्ट एड जो होता है आपका प्राथमिक उपचार जो होता है वही आपका इसके अंतर्गत आएगा, यानी ए नंबर इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहला काम क्या करते हैं, तो फर्स्ट एड प्रोवाइड किया जाता है, जो भी जिसको भी कुछ भी प्रॉब्लम होता है, तकलीफ होता है, जिनको भी कुछ जो है सुरक्षा के मतलब कोई भी यदि उनको अचानक से एक्सीडेंट होता है तो उनको क्या किया जाता है, फर्स्ट एड प्रोवाइड किया जाता है। इसको याद रखिएगा, ए नंबर इसका राइट आंसर होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव। तो ये जो नीचे आप लोग प्रतीक देख रहे हैं, इस प्रतीक का क्या मतलब है उसको आपको बताना है। आप लोग बहुत जगह इसको देखे होंगे, जब आप लोग रेलवे फाटक वगैरह क्रॉस करते हैं या फिर रोड पे चलते हैं, बहुत जगह अलग अलग प्रतीक साइन जो है इस तरह से यूज़ होता है, बोर्ड पे बना हुआ रहता है, ठीक है। तो इस साइन का क्या मतलब यहाँ पे आपको बताना है। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। तो ए नंबर आपका स्कूल है, ऑप्शन बी आपका यहाँ पे संरक्षित है, और ऑप्शन सी जो आपका अनगार्डेड है, और चौथा नंबर जो आपका यहाँ पे पैदल चलने वालों के लिए, ठीक है, पेडेस्ट्रियन जो मार्ग होता है उसके लिए। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव का आपका हो जाएगा यहाँ पे अनगार्डेड, यानी सी नंबर, ठीक है। तो ये साइन क्या चीज़ को डिनोट करता है, अनगार्डेड को, ठीक है। और ये कहाँ पे बना रहता है, रेलवे क्रॉसिंग फाटक वगैरह पे देखेंगे आप, यहाँ पे इस तरह के साइन बने रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका question number six, question number six क्या आपका, लकड़ी की आग, कागज, कपड़े की आग में लगी जो आग होती है उसको किस क्लास के अंतर्गत रखा गया, ठीक है। तो किसका बोला जा रहा है, लकड़ी का आग, कागज हो गया, कपड़ा, ये सारे जो आग लगते हैं उसमें इसको किस कैटेगरी में आपका वर्गीकृत किया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं ऑप्शंस आपका class A fire, B fire, C fire और डी फायर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा, तो इसका हो जाएगा क्लास ए फायर, यानी ए नंबर इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन का। तो याद रखना है आपको, लकड़ी में लगने वाला आग, कागज़, कपड़ा, ये सारे में जो आग लगते हैं उसको क्लास ए फायर के कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन।
तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो आपका वो क्या है, कार्बन टेट्राक्लोराइड और ब्रोमोक्लोरो डिफ्लोरो, ठीक है, ब्रोमोक्लोरो डिफ्लोरो मीथेन जिसको बोलते हैं शॉर्ट में बी सी एफ में भरा हुआ कौन सा अग्निशामक यंत्र है, ठीक है। तो ये जो गैस आपका टेट्रा आपका कार्बन टेट्राक्लोराइड और आपका ब्रोमोक्लोरो डिफ्लोरो, इसको जो कौन सा अग्निशामक यंत्र में भरा जाता है, तो आपको बताना है यहाँ पे। देखिए ऑप्शन ए है आपका कार्बन डाइऑक्साइड, इसमें जो है कौन सा भरा जाता है अग्निशामक में, ठीक है, तो कार्बन डाइऑक्साइड आपका, बी नंबर आपका क्या है हैलोजन एक्सटिंग्यूजर, हैलोजन एक्सटिंग्यूजर, उसके बाद सी नंबर आपका क्या है फ्लेम एक्सटिंग्यूजर, और डी नंबर जो आपका यहाँ पे आपका है ड्राई पाउडर, देख सकते हैं ड्राई पाउडर एक्सटिंग्यूजर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन सेवन का आपका बी नंबर, आपका हेलोन एक्सटिंग्यूजर, ठीक है, याद रखिएगा इसको। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, which come under mechanical occupational hazards, ठीक है। तो आपको बताना मैकेनिकल जो यहाँ पे यांत्रिक व्यावसायिक खतरों के अंतर्गत कौन सा आता है, यांत्रिक व्यावसायिक खतरों के अंतर्गत कौन सा आता है, इसमें से आपको बताना है। पहला नंबर देखिए ऑप्शन नॉइस है, ऑप्शन बी आपका क्या है विषैला है, और ऑप्शन डी जो आपका अकुशल, ठीक है, अनस्किल्ड जिसको बोलते हैं अकुशल। उसके बाद आपका डी नंबर यहाँ पे क्या है अनगार्डेड मशीनरी, तो यहाँ पे पूछा जा रहा था आपको क्या मैकेनिकल ऑक्यूपेशनल हजार्ड्स, ठीक है, तो यांत्रिक यांत्रिक व्यावसायिक खतरा, तो इसके अंतर्गत आपका कौन सा आता है, तो आपका ये हो जाएगा आप यहाँ पे अनगार्डेड मशीनरी, यानी डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर एट का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number nine. Question number nine आपका क्या, क्वेश्चन नंबर नाइन आपका घायल व्यक्ति के रक्तस्राव को कैसे रोकें, ठीक है। यदि कोई व्यक्ति जो है आपका घायल हो जाता है या उसका एक्सीडेंट हो जाता है और उसका ब्लड जो होता है ब्लीडिंग होने लगता है, तो उसके ब्लड को जो है बहने से कैसे रोका जाए, यहाँ पे पूछा जा रहा है आपसे। तो ऑप्शन ए आपका क्या है पट्टी बांधकर, ऑप्शन बी आपका मरहम लगाकर, ऑप्शन सी जो आपका घाव पर आपका कीचड़ लगाएं, ठीक है। उसके बाद ऑप्शन डी जो आपको घायल जो आपका घाव जो है उसको दबा के, ठीक है, दबा के दबा के रखने से यहाँ पे ब्लड को रोका जा सकता है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका डी नंबर हो जाएगा। तो आपको यदि कोई भी पर्सन का यहाँ पे जो है आपका यदि उसका घायल हो गया है तो उसका यदि रक्तस्राव हो रहा है तो उसको रोकने के लिए क्या करेंगे हम लोग को प्रेशर अप्लाई करना है अराउंड द आपका जो भी घाव है उसके चारों तरफ से आपको यहाँ पे जो उसको दबा के रखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यदि डी नंबर हम लोग यहाँ सॉरी दस नंबर यदि देखें, what is name of the sign, तो ये जो नीचे आप लोग साइन देख रहे हैं इसका आपको नेम बताना है। तो चलिए इसका देखते हैं यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन हैं। तो ऑप्शन ए आपका स्कूल, ऑप्शन बी आपका गार्डेड, ऑप्शन सी आपका अनगार्डेड, ऑप्शन डी आपका पेडिस्टेरियन क्रॉसिंग, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर आपका टेन का, क्वेश्चन नंबर टेन का हो जाएगा डी नंबर। आप लोग देखे होंगे पेडिस्टेरियन मीन्स होता है क्या, जहाँ पे पैदल चलने वाले लोग का मार्ग जो होता है रोड पे देखिएगा जहाँ पे पैदल पैदल चलने के लिए बना होता है वहाँ पे इस तरह के साइन जो है लगे रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ क्या दिखाता है आपको, पैदल चलने वालों के मार्ग को दिखाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number eleven, तो क्वेश्चन नंबर 11 आपका what are the three factors cause fire, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बताना है आग लगने के तीन कारण क्या क्या हैं, किसके वजह से यहाँ पे मेन जो तीन कारण है जिसकी वजह से आग लग सकता है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं पहला ऑप्शन आपका ईंधन, उष्मा, ऑक्सीजन, ऑप्शन, ऑप्शन बी आपका ऑक्सीजन, ईंधन, नाइट्रोजन, ऑप्शन सी आपका उष्मा, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, और ऑप्शन डी आपका ईंधन, कार्बन डाइऑक्साइड, उष्मा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, ईंधन, उष्मा और ऑक्सीजन, ये तीन जो है मेन रीज़न है आपका किसी भी चीज़ में आग लगने के लिए, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 क्या आपका, what is the period refers as a golden hour, ठीक है। तो कौन सा पीरियड को जो यहाँ पे गोल्ड, गोल्डन आवर आपका बोला जाता है, ठीक है, आपको बताना है स्वर्ण काल जिसको गोल्डन आवर जो है कौन से पीरियड को यहाँ पे बताया जाता है। तो पहला नंबर है घाव के बाद के पहले थर्टी मिनट, घाव के बाद के पहले, सॉरी घटना के बाद, सॉरी ठीक है, घटना है, घाव नहीं है घटना, ठीक है। तो घटना के बाद जो पहले थर्टी मिनट होते हैं उसको यहाँ पे गोल्डन आवर बोला जाता है, यानी याद रखना आपको बारह का राइट आंसर क्या होगा, ए नंबर। यदि कोई भी एक्सीडेंट हो जाता है तो उसका जो पहला जो थर्टी मिनट होता है एक्सीडेंट के बाद का, उसको गोल्डन आवर बोलते हैं, ठीक है। यदि उस टाइम पे उसको यहाँ पे उपचार मिल जाए तो वो व्यक्ति जो ठीक होने की ज़्यादातर संभावना रहती है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपका। क्वेश्चन नंबर आपके थर्टीन है, कार्यस्थल पर दुर्घटना से बचने का पहला कदम क्या है। आपको बताना है कार्यस्थल पे दुर्घटना से बचने का पहला कदम क्या है। तो देखिए सबसे पहला क्या आपका, सुरक्षा उपकरण पहचान पहन कर जाना, ठीक है, सुरक्षा उपकरण जो भी वहाँ पे है उसको पहन के जाना। दूसरा आपका चीज़ों को अपने तरीके से करना, तो ये तो नहीं हो जाएगा। उसके बाद सुरक्षा सावधानियों का पालन करके, ये हो सकता है, ठीक है। और लास्ट ऑप्शन जो आपका अत्यधिक कुशल काम करने के अभ्यास के साथ चीज़ें करना, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका तेरह नंबर का, वो होगा आपका सी नंबर, ठीक है। सुरक्षा सावधानियाँ जो भी वहाँ पे है उसको पालन करना है, तभी जाके आप लोग क्या होगा दुर्घटना से बच सकते हैं। तो जब भी आप लोग कोई भी कंपनी में काम करने के लिए जाइएगा तो आपको ये सारा चीज़ वहाँ पे बताया जाएगा, और सेफ्टी जो होता है वो सबसे पहले आपका आता है, ठीक है ना। कहीं पे भी आप इंडस्ट्री में जाइएगा तो सेफ्टी जो होता है वो क्या होता है, सबसे पहले का आपको सेफ्टी अपना खुद का सेफ्टी रखना है, ठीक है, तभी आप लोग जो वहाँ पे काम कर पाइए, क्योंकि कंपनी सब में बहुत ज़्यादा एक्सीडेंट होता है, ठीक है। इसलिए आपको यहाँ पे सेफ्टी चैप्टर जो है वो पढ़ाया जाता है, क्योंकि आप लोग कहीं ना कहीं इंडस्ट्री में वर्क कीजिएगा, आप टेक्नीशियन बनिएगा तो, है ना, तो इसलिए आपको यहाँ पे सेफ्टी जो है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है आपका, और इसको आपको अच्छी तरह से करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन यदि देखें, what does the symbol denotes, ठीक है, तो आपको यहाँ बताना है ये जो सिम्बॉल देख रहे हैं आप लोग इस क्या चीज़ को डिनोट करता है। तो यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि आप वीडियो बनाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगता है, ठीक है। इसलिए आप लोग जो है ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, तथा ऐसे स्टूडेंट जिनका भी आगे चल के एग्जाम होने वाला उन्नीस से इक्कीस सेशन का फिटर ट्रेड का थ्योरी पेपर, उनके साथ वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है इसका आपको इसको पहचानना है। देखिए इसका भी ऑप्शन क्या है आपका, स्टॉप, रास्ता दें, पैदल चलने वालों का मार्ग, और उसके बाद है ओवरटेकिंग निषेध, ठीक है। तो ये जो आपका ओवरटेकिंग को डिनोट करता है, ठीक है। जहाँ पे भी ओवरटेकिंग करने से मना किया जाता है वहाँ पे इस तरह के सिंबल देखिएगा बना हुआ रहता है, तो इसका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या आपका, what is the colour code of, तो यहाँ पे आपको देखिए क्या बताना है, बेकार कागज अलगाव के लिए डिब्बे का कलर कोड क्या है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, रेड दिया है ऑप्शन ए, बी नंबर आपका नीला है, ऑप्शन सी काला है, ऑप्शन डी जो आपका हरा नंबर है। तो पंद्रह का राइट आंसर होगा आपका बी नंबर नीला, याद रखना इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कहता है आपको, यहाँ पे जो आप लोग नीचे जो देख रहे हैं ये रोड, रोड का जो साइन दिया हुआ है ये किस तरह का है, ठीक है। तो ये जो रोड साइन आप लोग देख रहे हैं ना, ये वाला दिल्ली हो गया, दिल्ली, इस तरह से जो रोड पे इस तरह साइन देखिएगा बना हुआ रहता है, इसका क्या मतलब होता है, तो ये क्या चीज़ को डिनोट करता है, ये सूचना देता है आपको, है ना, कि इस तरफ जाने से आपको दिल्ली मिलेगा, इधर पटना मिलेगा या इधर भागलपुर मिलेगा, है ना। तो इस तरह से आपको यहाँ पे सूचना के लिए ये यूज़ किया जाता है आपको। तो इसका डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन आपका क्या, तो देखिए ज्वलनशील और बहने वाला तरल आग के लिए किस अग्निशामक यंत्र का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तरलशील और यहाँ पे बहने वाले जो होते हैं लिक्विड वाला जो आग रहता है, आपको देखते हैं, देखे हो जैसे केरोसिन वगैरह में जो आग लगता है, तो ये सारे बोले जा रहे हैं यहाँ पे बहने वाले आग में किस प्रकार का अग्निशामक यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसको बुझाने के लिए, ठीक है। तो सबसे पहला ऑप्शन आपका क्या हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, आपका फोम एक्सटिंग्यूजर हो गया पहला नंबर, ठीक है, फोम एक्सटिंग्यूजर हो गया। दूसरा नंबर आपका क्या है, हेलोन एक्सटिंग्यूजर हो गया। तीसरा नंबर आपका ड्राई पाउडर एक्सटिंग्यूजर हो गया, और चौथा नंबर आपका C O two extinguisher, carbon dioxide वाला, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका सत्रह नंबर का क्या होगा, ए नंबर हो जाएगा। यहाँ पे फोम एक्सटिंग्यूजर का जो है इसके लिए यूज़ किया जाता है, देख लीजिएगा एक बार इसको। और इसका पीडीएफ जो है वो टेलीग्राम ग्रुप पे दे दूंगा, और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। और वहाँ से आप लोग को क्वेश्चन जो है वो मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन। क्वेश्चन नंबर एटीन आपका, आपका क्या चीज़ है, प्राथमिक चिकित्सा के एबीसी ऑफ जो है आपका एबीसी क्या चीज़ को दर्शाता है, ठीक है। प्राथमिक चिकित्सा में जो फर्स्ट एड होता है उसमें एबीसी जो होता है साइन एबीसी वो क्या चीज़ को सूचित करता है। तो चलिए देखते हैं ऑप्शंस क्या क्या हैं। तो ऑप्शंस ए है आपका एयरवे, ऑप्शन बी आपका क्या चीज़ है अटेंशन, ऑप्शन सी आपका क्या अरेस्टिंग, और ऑप्शन डी आपका क्या है एटमॉस्फेयर, ठीक है। तो एबीसी जो साइन होता है आपका फर्स्ट एड में वो चीज़ आपका एयरवेज को डिनोट करता है, ठीक है, एयरवे को याद रखिएगा, ए नंबर इसका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन।
तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन देखिए क्या आपका, जैव कंपाउंड कंपाउंड्स में मटेरियल को तोड़ने की प्रक्रिया क्या है जिससे खाद के रूप में इस्तेमाल इस, सॉरी इस्तेमाल किया जाता है। तो आपको बताना है यहाँ पे देखिए ऑप्शन ए है आपका लैंड फील्स, ठीक है, लैंड फील्स हो गया, ऑप्शन सी आपका रिसाइकलिंग, ऑप्शन सी आपका कंपोस्टिंग और ऑप्शन डी आपका क्या है बर्निंग वेस्ट मटेरियल, ठीक है। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर हो जाएगा कंपोस्टिंग, ठीक है। तो ये हो गया इसका उन्नीस का सी नंबर। अब चलिए देखते हैं लास्ट क्वेश्चन आज का बीस नंबर, क्वेश्चन नंबर बीस। कल इससे आगे जो हम लोग तीस क्वेश्चन या चालीस क्वेश्चन कल के वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको ये लास्ट वाला आज का क्वेश्चन क्या है। तो लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस है आपका, प्लास्टिक कचरा बिन के लिए कलर कोड क्या है, ठीक है। तो प्लास्टिक कचरा बिन जो आपका डस्टबिन जो होता है, प्लास्टिक कचरा बिन, उसका कलर कोड क्या होता है, किस कलर का वो बनाया जाता है आपका। पहला नंबर देख सकते हैं रेड है, दूसरा नंबर ब्लू है, तीसरा नंबर ग्रीन है, चौथा नंबर आपका येलो है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, येलो, यानी डी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको आज का वीडियो जो है वो पसंद आया होगा। सारा जितना भी क्वेश्चंस मैंने कराए, ये सारा क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले fitter trade theory exam के लिए। ना ही फिटर बल्कि ये जो आपका इलेक्ट्रीशियन में भी ये क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्योंकि ये सेफ्टी चैप्टर है और सेफ्टी चैप्टर जो होता है इलेक्ट्रीशियन वाले ट्रेड वालों के भी है और डीजल मैकेनिक्स में भी है, सभी को यहाँ पे जो आपका सेफ्टी जो पढ़ाया जाता है, ठीक है। तो आई होप आपका वीडियो पसंद आया हो। यदि वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा तथा अपने फ्रेंड लोगों के साथ शेयर कीजिएगा जिनका भी फर्स्ट ईयर स्टूडेंट जो भी है उन्नीस इक्कीस सेशन के, जिनका भी आगे चल के online exam होने वाला है। तो वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।